प्यारे बच्चों, हिंदी व्याकरण में आज हम लिंग परिवर्तन करना सीखेंगे। कुछ शब्दों का लिंग परिवर्तन के समय रूप बदल जाता है। जैसे नर, मादा। नर शब्द पुल्लिंग का बोध कराता है, मादा शब्द स्त्री का बोध कराता है। माता, पिता, बैल, गाय, भैया, भाभी, पुरुष, स्त्री, भाई, बहन, साधु, साध्वी, ससुर, सास। तो शब्द, इन शब्दों का बच्चों रूप बिल्कुल से बदल गया है क्योंकि ये पुल्लिंग से स्त्रीलिंग शब्द बन गए हैं। तो इस तरह से लिंग परिवर्तन करते समय शब्द का रूप बदल जाता है। अब कुछ शब्दों का रूप बदलने के लिए बच्चों शब्द के पीछे प्रत्यय जोड़ा जाता है। प्रत्यय हम पहले पढ़ चुके हैं, समझते होंगे आप प्रत्यय के बारे में कि प्रत्यय क्या होते हैं। जैसे आप प्रत्यय लगाकर कि शब्द के पीछे जोड़कर, जैसे अध्यक्ष के पीछे आ प्रत्यय जोड़ दिया, अध्यक्षता बन गया। छात्र के पीछे आ जोड़ा, छात्रा बन गया। तो इस तरह से आ प्रत्यय जोड़ने से पुरुष शब्द का पुल्लिंग शब्द का स्त्रीलिंग शब्द बन जाता है, यानी ऐसा शब्द बन जाता है जो स्त्री जाति का बोध कराता है। जैसे शिष्य से पुरुष जाति का बोध होता है और शिष्या स्त्री जाति का बोध कराने वाला शब्द है। तो लिंग परिवर्तन में क्या होता है बच्चों, पुरुष जाति से स्त्री जाति का बोध कराने वाला शब्द बना दिया जाता है। तो ई प्रत्यय लगाने से भी बन जाता है और ई हमेशा बड़ी ई जोड़ी जाती है बच्चों। जैसे बड़ी ई की मात्रा आप देख सकते हैं, सभी में बड़ी ई की मात्रा लगी हुई है। तो आज आपको इन सभी टेबल्स को याद करना है। समझ कर याद करेंगे तो आपको ये और अच्छे से याद हो जाएंगी कि इका प्रत्यय जोड़ने से भी लेखक लेखिका इका जुड़ गया, चालक चालिका, बालक बालिका। अगर आप नियमों को ध्यान ना रखकर बेशक से वैसे रिवाइज करोगे तब भी आपको ये याद हो जाएंगे। या प्रत्यय लगाकर भी पुल्लिंग से स्त्रीलिंग शब्द बनाए जाते हैं, जैसे खाट खटिया, या प्रत्यय जुड़ गया, चिड़ा चिड़िया, डिब्बा डिबिया, तो सभी में या प्रत्यय जोड़ा गया है। तो ये टेबल्स आज आपको याद करनी है जिनमें पुल्लिंग से स्त्रीलिंग शब्द बनाए गए हैं। सभी में देख सकते हैं कोई न कोई प्रत्यय जुड़ा हुआ है कि इन प्रत्यय, इन्हीं प्रत्यय, नी प्रत्यय। तो ये प्रत्यय शब्द जुड़ने से ही पुल्लिंग से स्त्रीलिंग शब्द बनाए जाते हैं। आइन प्रत्यय लगाकर जैसे दुबे दुबाइन, ठाकुर ठकुराइन, आनी और आनी प्रत्यय से सेठ सेठानी, इंदर इंद्राणी। तो आज आपको ये सभी टेबल्स, दस टेबल हैं, इन सभी को याद करना है कि वान या वती प्रत्यय लगाने, वान के स्थान पर वती और मान के स्थान पर मती लगाने से, जैसे बलवान बलवती कि वान का वती बना दिया गया, पुत्रवान पुत्रवती।
भाग्यवान, भाग्यवती। तो इस तरह से बच्चों इन्हें पढ़ने से ही ये याद हो सकते हैं। तो इस पाठ में हमने क्या सीखा बच्चों? हमने इस पाठ में सीखा कि शब्द के जिस रूप से स्त्री या पुरुष जाति का होने का पता चले उसे लिंग कहा जाता है। इसके दो भेद सीखे हमने, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुरुष जाति का जो बोध कराते हैं वे पुल्लिंग कहलाते हैं, स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग होते हैं। कुछ शब्द शब्द सदैव पुल्लिंग होते हैं, कुछ शब्द सदैव स्त्रीलिंग हैं। पदनाम दोनों लिंगों में समान रूप से प्रयोग होते हैं और कुछ पुल्लिंग शब्द प्रत्यय जोड़कर स्त्रीलिंग में परिवर्तित हो जाते हैं, जैसे आज हमने सीखे हैं। तो आज आपको ये सभी टेबल्स याद करनी है। नेक्स्ट टाइम हम इस पाठ का अभ्यास करेंगे। कोई भी बात अगर आपको समझ में ना आए तो आप पूछ सकते हैं। अच्छा बच्चों, धन्यवाद।